Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में हम सबसे बेस्ट तरीका देखेंगे aquarium को क्लीन करने का। सबसे पहले जितना भी डेकोरेशन का आइटम है उसे रिमूव करें। उसके बाद ब्रश के हेल्प से aquarium पे ग्लास पे जमा एल्गी और स्लाइम के कोट को अच्छे से रब करें। उसके बाद बॉटम में जमा हुआ मछली के वेस्ट को भी अच्छे से रब करें। उसके बाद थोड़े देर के लिए aquarium में जितना भी डस्ट पार्टिकल घुल गया है उसे मिनिमम 10 मिनट दें और ताकि वह सेटल डाउन हो जाए। जैसे ही वह सेटल डाउन हो जाए उसके बाद साइफन पाइप की हेल्प से जितना भी नीचे जमा हुआ वेस्ट है उसे रिमूव करें। मिनिमम 50 परसेंट टू 70 परसेंट पानी चेंज करना ज़रूरी है। मैंने इस वीडियो में ज़्यादा पानी इसलिए चेंज किया है ताकि मुझे थोड़ा अपने aquarium को शिफ्ट करना था। फिर एक पाइप की हेल्प से aquarium में वापस पानी भरे। देखिए ज़्यादा पानी शिफ्ट कर निकालने के वजह से मेरे aquarium के मछली थोड़े स्ट्रेस आउट हो गए हैं और वह कोने में जाकर बैठ गए हैं। वह थोड़े देर में ठीक हो जाएँगे। फिर अपने सारे डेकोरेशन आइटम को अपने जगह पे फिक्स रख दीजिए। उसके बाद आप ब्लू लिक्विड, ग्रीन लिक्विड और एंटी क्लोरीन का यूज़ कीजिए पानी में ताकि मछली स्ट्रेस आउट ना हो। फिर ये देखिए मेरे aquarium का final look. Thank you for watching this video. Please subscribe my channel.